नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आपका सिर दर्द कहीं माइग्रेन तो नहीं है? आइए जानते हैं इसके कारणों को और माइग्रेन को ठीक करने के लिए रामबाण घरेलू इलाजों के बारे में। सिर दर्द का रोग अर्धकपारी या फिर माइग्रेन एक बड़ी ही आम सी बीमारी है। कई लोग माइग्रेन से हफ्ते में एक या दो बार जरूर जूझते हैं। इसके रोगी वे होते हैं जिनके घरों में यह बीमारी सालों से चली आ रही हो। माइग्रेन का दर्द बड़ा ही तेज होता है, जिसमें सिर के एक ही ओर तेज दर्द होने लगता है। यह दर्द कई अन्य बीमारियों को भी न्योता देता है, जैसे चक्कर, उल्टी और थकान। समय के साथ चिकित्सा जगत ने काफ़ी तरक्की कर ली है, लेकिन एक स्वास्थ्य समस्या है जिसका सटीक इलाज अभी तक सामने नहीं आ पाया है और वो है माइग्रेन। इस बीमारी का इलाज अभी तक एक रहस्य ही बना हुआ है। माइग्रेन क्या है और आखिर क्यों लोग इस बीमारी से परेशान होते हैं, इस सवाल का जवाब अभी तक नहीं मिल पाया है। दरअसल माइग्रेन सिर दर्द का ही एक प्रकार है जो न सिर्फ लोगों के स्वास्थ्य और कार्य क्षमता पर असर डालता है, बल्कि यह उनके सामाजिक जीवन को भी बुरी तरह से प्रभावित करता है। माइग्रेन के दर्द को ठीक करने के कई तरीके हैं, जैसे दवाइयाँ या फिर कुछ खाद्य पदार्थ। क्या आप जानते हैं कि ऐसे कई फूड्स हैं जिन्हें खाकर आप माइग्रेन के दर्द से तुरंत ही छुटकारा पा सकते हैं? यदि आपको हर समय दवाइयों पर जिंदा नहीं रहना है तो अब खाद्य पदार्थ खा करके अपने जीवन की रक्षा करें। इन्हें खाने के अलावा थोड़ा आराम करना भी आवश्यक होता है। वैसे तो सिरदर्द एक सामान्य सी बीमारी है जो जल्द ही ठीक हो जाता है, लेकिन माइग्रेन से होने वाले सिरदर्द असहनीय होते हैं। मस्तिष्क संबंधी विकार माइग्रेन सिरदर्द के मुख्य कारणों में से एक है। ध्वनि, प्रकाश, उल्टियाँ और सिर के केंद्र में होने वाला दर्द इसके प्रमुख लक्षण हैं। माइग्रेन से होने वाले दर्द की रोकथाम के लिए कुछ gharelu nuskhe हम आपको बता रहे हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां, जी हाँ, हरी पत्तेदार सब्जियां, इन सब्जियों में मैग्नीशियम अधिक होता है। यह रसायन माइग्रेन के दर्द को तुरंत गायब कर देगा। साबुत अनाज, समुद्री जीव, गेहूं इत्यादि में बहुत मैग्नीशियम होता है। अलसी का बीज, जी हाँ, इसमें भी खूब सारा ओमेगा थ्री और फाइबर पाया जाता है। यह बीज सूजन को कम करती है। कॉफ़ी, यह बात बिल्कुल सही है कि सिर दर्द में कॉफ़ी पीने से वह गायब हो जाता है, तो माइग्रेन अटैक आने पर भी कॉफ़ी का सेवन जरूर करना चाहिए। अदरक, आयुर्वेद के अनुसार अदरक आपके सिर को यानी कि सिर के दर्द को ठीक कर सकता है। भोजन बनाते वक्त उसमें थोड़ा सा अदरक मिला दें और फिर खाएं। बाजरा, इसमें फाइबर, एंटीऑक्सीडेंट और मिनरल पाए जाते हैं, तो ऐसे में दर्द पड़ने पर साबुत अनाज से बने भोजन का जरूर सेवन करें। कुछ अन्य gharelu nuskhe आइए जान लेते हैं माइग्रेन की बीमारी को दूर करने के लिए। रात की नींद अच्छी तरह से लें ताकि आप अच्छा महसूस कर सकें। जी हाँ, कोशिश करें कि हर दिन सोने और उठने का एक नियमित समय हो। जो लोग अनियमित तरीके से सोते हैं या फिर जिनके ऑफिस की ड्यूटी हमेशा बदलती रहती है, उन्हें इस प्रकार की समस्या अधिक होती है। माइग्रेन के दर्द से बचने के लिए सही आहार का सेवन करें, यह आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है। एक तौलिए को गर्म पानी में डुबाकर उस गर्म तौलिए से दर्द वाले हिस्सों में मालिश करें। कुछ लोगों को ठंडे पानी से की गई इस तरह की मालिश से भी आराम मिलता है। इसके लिए आप बर्फ़ के टुकड़ों का उपयोग भी कर सकते हैं। कपूर को घी में मिला करके सर पर हल्के हाथों से मालिश करें। मक्खन में मिश्री मिला करके सेवन करें, आपको लाभ होगा। नींबू का छिलका पीस करके उसका लेप माथे पर लगाने से माइग्रेन ठीक होता है। अधिक आप लाभ उठाना चाहते हैं तो पानी का सेवन उचित मात्रा में हर रोज़ ज़रूर करें और अपनी दिनचर्या को नियमित ज़रूर कर लें, यानी कि आपके सोने का एक सही समय हो, जगने का सही समय हो, मॉर्निंग वॉक करें ताकि आप स्वस्थ रह सकें। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी का साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।